हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी के इस चैनल पे। इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षक मंडल रायपुर द्वारा शैक्षणिक सत्र 2021-22 में दिसंबर माह में जारी किए गए आपका असाइनमेंट नंबर फाइव लेकर आए हैं। यह आपके कक्षा दसवीं और विषय विज्ञान का असाइनमेंट है। इस असाइनमेंट के सभी प्रश्नों के आंसर आपके बुक से ही लिए गए हैं, कोई भी आंसर आपके बुक से बाहर का नहीं है। इस वीडियो के माध्यम से आप अपने असाइनमेंट को और बेहतर तरीके से बना सकते हैं। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो नीचे लिखे सब्सक्राइब के बटन को जरूर दबा दें, जिससे आपको आने वाली हर एक सब्जेक्ट के असाइनमेंट आसानी से प्राप्त हो सके। तो चलिए इस असाइनमेंट की शुरुआत करते हैं। तो देखिए, आपके विज्ञान में असाइनमेंट में पहला क्वेश्चन कौन सा दिया गया है। देखिए, प्रश्न नंबर पहला में दो क्वेश्चन दिए गए हैं, अ और ब। इन दोनों क्वेश्चन में देखिए अ दो अंक है और ब कितने अंक है, ये पांच अंक, तीन अंक है, टोटल ये पांच अंक हो गए। तो सबसे पहले लिख लेंगे क्वेश्चन नंबर अ क्या है, घरेलू विद्युत परिपथ में घर के सभी उपकरण समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं क्यों? तो इसका आंसर लिख लेंगे उत्तर अ डाल के, घरेलू परिपथ में समांतर क्रम में जोड़ने के कारण। लिख लेंगे समांतर क्रम संयोजन में तुल्य प्रतिरोध संयोजन के न्यूनतम प्रतिरोध से भी कम होता है, जिससे जैसे जैसे अधिक उपकरण जुड़ते जाते हैं। देखिए इन सभी पॉइंट को आप अच्छे से लिख लेंगे, ये हो जाएगा इसका आंसर जो कि आपकी बुक में ही दिया गया है। अब आते हैं प्रश्न नंबर ब में। प्रश्न नंबर ब में क्या बोला गया है, एक घर में प्रतिदिन 40 वाट के 40 बल्ब 5 घंटे और 60 वाट के दो बल्ब 6 घंटे और 80 वाट के तीन पंखे 6 घंटे चलते हैं, तो इस घर में एक महीने में बिजली बिल का कितना खर्च आएगा यदि एक यूनिट का मूल्य 50 पैसे है। तो इसका आंसर लिख लेंगे, उत्तर डाल के ब लिख लेंगे। ओके, हल लिखेंगे, 40 वाट के चार बल्ब 5 घंटे जल जलाने पर एक महीने में खर्च ऊर्जा, तो इसको लिख लेंगे बराबर, इसको लिख लेंगे विद्युत उपकरण की संख्या और इसका गुणा विद्युत उपकरण की शक्ति गुणा समय और गुणा दिनों की संख्या को 100 से क्या करेंगे, भाग देंगे। ओके, इस पर 100 से नहीं, ये 1000 से भाग देंगे, नीचे में 1000 है। ओके, अब आ जाएंगे तो इसको आप अच्छे से लिख लेंगे इस पॉइंट को, ये हो जाएगा, तो इसको क्या करेंगे 100 से भाग देंगे, ये हो जाएगा 24 यूनिट। ये सिर्फ चार वाट के पाँच, चार वाट के चार बल्ब के लिए है। उसी प्रकार निकालेंगे साठ वाट के छः, साठ वाट के दो बल्ब छः घंटे जलते हैं, तो इसका सेम फार्मूला, यही वाला फार्मूला लगाएंगे, इसे भी आप निकाल लेंगे। ओके, अब उसके बाद आएंगे तीसरा में क्या दिया गया है, तथा 80 वाट के तीन पंखे छः घंटे तक चलते हैं, तो इस प्रकार इसे लिख लेंगे, ये हो जाएगा इसका यूनिट। तो टोटल यूनिट निकालेंगे, अतः एक महीने में बिजली खर्च पहले 24 यूनिट, फिर 21.6 यूनिट और 43.2 यूनिट, टोटल 88 यूनिट, और एक यूनिट का खर्च मूल्य 50 पैसे है, तो इसको क्या करेंगे, सीधा सा गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा इसका आंसर चौवालीस दशमलव चार रुपये हो गया, हो जाएगा इसका आंसर। ये हो जाएगा पहले प्रश्न का आंसर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे, प्रत्यावर्ती विद्युत धारा जनित्र का वर्णन नामांकित शीर्षकों के अंतर्गत कीजिए।
तो इसका देखिए लिख लेंगे नामांकित चित्र और सिद्धांत, दो पॉइंट करना है आपको। कितने अंक हैं ये देख लेंगे, तो ये दो दो अंक हैं, नामांकित चित्र में दो अंक है और सिद्धांत में दो अंक, टोटल कितने, चार अंक के हैं। तो लिखेंगे उत्तर, सबसे पहले नामांकित चित्र बना लेंगे, उत्तर आ, ये हो जाएगा इसका विद्युत जनित का, विद्युत धारा का नामांकित चित्र, इसे आप अच्छे से बना लेंगे। अब उसके बाद सिद्धांत लिखेंगे, बा सिद्धांत डालेंगे। अब इसके बाद आप सिद्धांत को अच्छे से लिख लेंगे, यहाँ तक हो जाएगा इसका सिद्धांत। और यदि आप और लिखना चाहते हैं तो आप इसके कार्य विधि को भी लिख सकते हैं अपने सेफ्टी के लिए। कई लोग लिख सकते हैं, कई लोग जिसका मन करे लिखने के लिए वो लिख सकते हैं और जिसका मन नहीं करे वो नहीं लिख सकते। ओके, तो ये देख लेंगे कार्यविधि। इस कार्यविधि को अगर लिखना चाहे तो आप पूरा इसे अच्छे से लिख सकते हैं। अब अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या है, निम्नलिखित हार्मोन्स के कार्य लिखिए। कितने हार्मोन्स दिए गए हैं, चार हार्मोन्स दिए गए हैं, आपको एक एक लाइन लिखना है। टोटल चार अंक है, प्रत्येक हार्मोन्स के बारे में एक लाइन में एक अंक हो जाएंगे। तो इसको लिख लेंगे। सबसे पहले लिखेंगे जिबरेलिन, ये हो जाएगा उत्तर पहला लिख लेंगे। जिबरेलिन हार्मोन्स पौधों की लंबाई में वृद्धि तथा कोशिका विभाजन में सहायक होता है। ओके, इस प्रकार लिख लेंगे। सेकंड का लिख लेंगे साइटोकाइनिन, ये हो जाएगा साइटोकाइनिन का कार्य। उसके बाद तीसरा लिखेंगे, ये हो जाएगा तीसरा थायरॉक्सिन का कार्य। ओके, और ये लास्ट हो जाएगा टेस्टोरेन, ये हो जाएगा चौथा टेस्टोरेन। टेस्टिकल द्वारा उत्पादित एक हार्मोन्स है जिसका मुख्य कार्य पुरुषों के यौन अंगों व लक्षणों का विकास करना होता है। इस प्रकार ये लिख लेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री का पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, चारों पॉइंट को लिख लेंगे, ये हो जाएगा चार अंक। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। इसमें बोला गया है युग्मनज क्या है, ये पहला है और दूसरा है। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में भी दो प्रश्न दिए गए हैं। दूसरा प्रश्न क्या है, मादा मादा जनन अंग का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए। तो देख लेंगे पहले पॉइंट में क्या है, युग्मनज में केवल एक अंक है और नामांकित चित्र में आपके कितने अंक है, तीन अंक है। टोटल आपके चार अंक के दिए हैं। तो इसको लिख लेंगे। सबसे पहले लिख लेंगे उत्तर पहला, दो युग्मक कोशिकाएं जो शुक्राणु तथा अंडाणु होते हैं लैंगिक प्रजनन के द्वारा संयुक्त होकर जिस कोशिका का निर्माण करती है उसे क्या बोलते हैं, युग्मज या युग्मनज कहते हैं। ये हो जाएगा आपके पहले प्रश्न का आंसर। अब आ जाएंगे क्वेश्चन नंबर टू में, मादा जनन अंग का नामांकित चित्र। तो यह आपके बुक में दिया है, बुक में भी, बुक से देखकर बनाना चाहते हैं तो आप बुक से देखकर भी बना सकते हैं। अंडवाहिका लिख लेंगे, अंडाशय लिख लेंगे, गर्भाशय लिख लेंगे, ग्रीवा और योनि, ये हो जाएगा इसका चित्र। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि आपके असाइनमेंट का लास्ट क्वेश्चन है, इसमें भी दो प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न है, क्या आंवल गर्भ में पल रहे बच्चे के लिए अनिवार्य है, क्यों? ये दो अंक के हैं। उसके बाद मनुष्य कोशिकाओं में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं, यह केवल एक अंक है। टोटल ये तीन अंक के हो जाएंगे। तो देखिए पहला लिख लेंगे, उत्तर पहला, आंवल गर्भ में बच पल रहे बच्चे के लिए अनिवार्य है क्योंकि आंवल के जरिए बच्चे तक भोजन, पानी, गैसें इत्यादि माँ से बच्चे तक पहुंचती है। ये हो जाएगा पहले का आंसर। अब लिख लेंगे दूसरा, मनुष्य कोशिकाओं में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? ये केवल एक अंक है तो चाहे इसे एक लाइन में भी लिख सकते हैं। देखिए, मनुष्य मानव कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या छियालीस होती है जो तेईस जोड़े में होते हैं। इनमें से बाईस गुणसूत्र नर और मादा में समान होते हैं, जिन्हें सम्मिलित रूप से समजात गुणसूत्र कहते हैं। और इसी प्रकार तेईसवें गुणसूत्र, तेईसवें जोड़े के गुणसूत्र स्त्री और पुरुष में समान नहीं होते, जिन्हें विषमजात गुणसूत्र कहते हैं। ये हो जाएगा आपके पांचवें के पहले का आंसर, ये हो जाएगा इसके दूसरे का आंसर। इस प्रकार आपके विज्ञान का असाइनमेंट कंप्लीट हो गया। अन्य सब्जेक्ट के असाइनमेंट देखने के लिए आप डायरेक्ट जाके मेरे चैनल पे अच्छे से देख सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.